Zaalima coca cola पिला दे, इस गाने का नाम ही इतना फनी है, कोई मुझे बताए ये गाना था या फिर एक तरह का प्रमोशन। अभी अभी मैं इस गाने को सुनकर आ रहा हूँ। अगर आप लोगों को कोका कोला ही पीना है तो 40 से 50 रुपए में तो आप लोगों को ईजिली किसी स्टोर पर जाकर मिल जाएगा। तो गाइस इस गाने को सुनकर मेरा रिएक्शन किस तरीके से निकल कर आया, सॉन्ग में क्या अच्छा है क्या बुरा है, यही बात करने वाले हैं आज हम लोग इस वीडियो में। गाना कैसा है पब्लिक ये नहीं देख रही है, बस धड़ाधड़ लाइक करती जा रही है। अब इस लाइक की वजह Nora fatehi है या फिर श्रेया घोषाल, ये तो आप मुझे कमेंट करके ही ज़रूर बताओ। इस सॉन्ग में एक लाइन है, चांदी जैसा रंग है मेरा सोने जैसे बाल। मुझे तो यहाँ पे दोनों ही देखने को नहीं मिले। चेहरा तो चांदी जैसा हो नहीं सकता, कम से कम बाल ही सोने जैसे कर देते आप लोग, लेकिन आप लोगों ने ऐसा नहीं किया। तो एक स्टार कटा यहाँ पे। अब बात करते हैं Nora fatehi की डांस परफॉर्मेंस के बारे में। तो उनका डांस परफॉर्मेंस जो था वो एकदम मुझे डिसेंट लगा, काफ़ी ज़्यादा कड़क मैं नहीं कह सकता। और गाने में जिस तरीके से ड्रेसअप किया गया है वो भी मुझे एकदम सिंपल लग रहा है देखने में। थोड़ा तड़कता भड़कता होता तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता देखने में। और गाइस एक शिकायत इस गाने से मुझे और है कि इस गाने का जो लेंथ था अगर वो थोड़ा और बड़ा होता तो हो सकता था हम लोगों को इस गाने में कुछ गोल्डन वर्ड सुनने को मिल जाते, जिससे हम लोग कभी-कभी गुनगुना लेते हैं। और लिरिक्स की मैं यहाँ पे तारीफ नहीं करूँगा क्योंकि लिरिक्स मुझे यहाँ पे उतने कमाल सुनने को नहीं मिले हैं। सिंपल लिरिक्स है, एकदम पुअर लग रहा है सुनने में। इस सॉन्ग में जब पहले टेक पर Nora fatehi को दिखाया जाता है तो उस समय एक ट्यून बजता है, वो ट्यून मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा सुनने में। साकी साकी से लेकर हाई गर्मी तक Nora fatehi का डांस परफॉर्मेंस आप लोगों को देखो कितना ज़्यादा कड़क है, लेकिन इस गाने में मुझे ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। इनका डांस मुझे यहाँ पे उतना भी ज़्यादा पसंद नहीं आया। ओवरऑल बात करें इस सॉन्ग की तो ये गाना एक आइटम सॉन्ग की तरह लग रहा है। लोगों के पैर थिरक जाने चाहिए थे इस गाने को सुनकर, लेकिन पैर तो क्या एक पत्ता तक नहीं हिला इस गाने को सुनकर। इस गाने को मैं 5 आउट ऑफ 2 स्टार की रेटिंग देता हूं। आपकी क्या राय है इस गाने को सुनकर और देखकर, ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो गाइस इसी के साथ मैं चलता हूं, मिलता हूं आप लोगों से किसी अपनी अगली वीडियो में।